दोस्का दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त संदीव कुमार आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि हम अपने प्रोग्राम में पावर का यूज कैसे करेंगे जैसे माल लिजे हम अपने प्रोग्राम में टू की पावर थ्री या इसको कैसे लिखेंगे अगर जैसे माल लिजे आपको आपके पास पावर फंक्शन नहीं है तो आप इसे लिख सकते हैं तो इसे आपका ये प्रोग्रम तो सॉल हो जाएगा लेकिन आपके प्रोग्राम में अगर टू की पावर 10 दे दिया जाए या 50 दे दिया तो आप कितनी बार 2 2 2 2 2 2 लिखते रहेंगे तो इसी में इसी में एक फंक्शन बनाया गया है पावर फंक्शन आएए देख लेते हैं पावर फंक्शन तो इसका हम सिंटेक्स देख लेते हैं कि इसे हम प्रोग्राम में कैसे यूज़ करेंगे सबसे पहले हम लिखेंगे P O B और फिर हम लिखते हैं BASE जैसे हम अगर लिख रहे हैं 2 की पावर 10 तो 2 इसमें BASE हो जाएगा और फिर लिखते हैं पावर ठीक है यह आपका syntax हो जाएगा और और example अगर देख लेते हैं एक्जाम्पल जैसे P O B P O W और यहाँ पे 2 की पावर 10 इस तरह हम लिखेंगे और हमको result मिल दाएगा तो आपको समझ में आ क्या होगा तो हम अपने program में देखते हैं कि इसे हम अपने program में लिखके कैसे देख सकते हैं तो सबसे पहले में आपको एक छोड़ा सा program लिखके दिखाऊंगे जिसमें पावर फंक्शन के यूज़ करेंगे और एक बाद में बता दूँ इस पावर फंक्शन में आपको जो वैलू लास्ट में मिलेगी वह फ्लोट में होगी मतलब फ्रेक्शन में होगी टेस्मल में होगी ठीक है आप अकर इंटीजर भी ले रहे हैं जैसे आपको यह वैलू फ्लोट में ही मिलेगी तो आप अगर पावर पे जो भी वैलू रखते हैं तो उसे फ्लोट बनाके ही रखें और इसकी जो हेडर फाइल है वह है मैड डॉटेज जैसे आपकी प्रिंट एफ की स्टोडिय डॉट एच है उसी तरह इस पावर फंक्शन की ज अपने प्रोग्राम में इसे देख लेते हैं इसे बना दिया आप अगर वाइड में अचिक्षा अब मैं इंटीजर इसले बना रहा हूं क्योंकि हमारा जो तू है वो की इंटीजर है और जो पावर रही कि वह भी हमारा इंटीजर रहेगी तो इसलिए ए और भी यह मैं दे दे रहा हूं कि क्या है और हम एक फ्लोट बनाने वाले हैं माल लिजिए हमने पी बना लिया अब मैं क्लियर स्क्रीन करने वाला हूं ताकि हमाई जो पहले से उस पे कुछ रिंट है वो हट जाए अब हम एक मैसेज प्रिंट करा लेते हैं ताकि यूजर कैसे समझेगा कि हमें क्या प्रिंट कराना है इंपूर्ट इंपूर्ट तू नंबर तू नंबर पॉर्ट पावर ऑपरेशन इससे यूजर को पता चल रहाएं कि हमें क्या करना है अब इस कैनफ से हम दोनों की वैलू ले लेते हैं ए और बी की तेक हैं यहां पे एक जो है वो बेस का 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 काम कर रहा है कि तो पर्षेंटी तो वैलू लेने हैं और सबसे पहले हम किसकी वैलू लेने वाले हैं एक ही क्योंकि वह बेस है कि एक ही और फिर अब हम पी पर जो वैलू है वह वो पुट कर देते हैं यहां पे हम power function का यूज़ करने वाले हैं तो देखिएगा मैंने आपको जैसे syntax में बताया था POW हम यहां पर क्या लिखेंगे पहले लिखेंगे base और फिर लिखेंगे power तो हमने a को माना है base और b को रखा है power तो हम यहां पर लिख देंगे a,p ठीक है अब हम इसे print भी करा लेते हैं ताकि हम इसे देख सके अब हम जैसे print करा लेते हैं power जो हमार पावर की value मिलेगी यहां पर हम percentage f का use कर रहे हैं क्योंकि हमारा जो यह है वह float है और हम हमें यहां पर print कराने वाले हैं तो हमने यहां पर हमने प्रिंट करा लिए अब हम हमें अपनी प्रोग्राम में header file लगा लेते हैं सब्सक्रेश्च पहले अगर मैंने यूज किया है तो clear screen तो हम header file लगा लेते हैं है इसके बाद printf यूज किये हैं तो हम किसी भी मैं इसको लगा सकते हैं किसी भी sequence से लगा सकते हैं उसमें कोई नहीं बस header file लगी होनी चाहिए अब यहां पर हम po w function मतलब power function की header file लगाने वाले हैं इंक्लूड मैं टॉट कि यह आप नहीं लगाएंगे तो आपको प्रोग्राम एक्जीक्यूट होगा लेकिन आपको जो रिजल्ट है वो अच्छा सही नहीं मिलेगा इसलिए आप यह हैड़र फाइल जरूर लगाए ऐ थेक है आएए हम इसे रूं कर आके देख लेते हैं सबसे पहले हम इससे कराते हैं कंपायल को इसके बाद हम नहीं इसे वह हम से दो नहीं पाया है तो हम यहां पर एक और फंक्शन यूज़ कर रहे हैं तो यह हमारे स्क्रीन को होल्ड करतेगा कि यह हमारा कंपाइल हुआ है यह नहीं करा है हमने पहले दिया था टू की पावर तो यह हमें है फ्लोट में रिजल्ट मिला है और सेक्स टाइम जीरो ठीक है तो आप समझ गया होंगे अब जैसे मैं फिर सब्सक्राइब कराऊंगा तो अब देखें वह हमेशा फ्लोट में रिजल्ट देगा आप जितनी बार इसे रन करना चाहते हैं रन करा सकते हैं तो आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आ रहे हैं तो आप मेरा यूटूब चैनल सब्सक्राइब जरूर करें औ और मेरे से जुड़र है थन्यवाद